हेलो फैंस नमस्कार आज कि इस वीडियो के माध्यम से सेंट्रल गवर्मेंट और एस्टेट गवर्मेंट यह दोनों जॉब में जो है कुन मोर बेटर है इसके रिगार इन डिटेल आज कि इस वीडियो में आपको पताएंगे सेंट्रल गवर्मेंट का जॉब में जो है बेनिफिट यह होता है कि आपको टैम टू टैम सेलरी मिलेगा जैसी मन्त कंप्लीट होने वाला रहेगा तो आपको सेलरी मिल जाएगा लेकिन स्टेट गवर्मेंट जॉब में क्या है थोरा यह ड्रॉबैक रहता है तो सकता है कि या इसके अलाब और कोई दूसरी विभाग में तो उसमें आपको अच्छा कासा जो है फेसिलिटी या सुवधा अच्छा मिलता है या इसमें जो है एक च्छली सेंटर गौवर्मेंट में का जो है आफिस अगरा जनरली जो है अच्छे सीटी वह गरा में लोकेटर होता है अच्छली जैसे हो सकता है कि जो डिस्टीक एट लिस्ट जो होता है वैसे लोकेशन पर हो सकता है लोकेटर लेकिन इस तो यह सब ड्रॉबेक रहता है इसके अलाबा दोनों जौब अच्छा ही रहता है मैं दुस्रा कि दोनों जौब अच्छा है तो भी सभी है वह ऊधिए आप सथे स्कुर्णैंट करने में में थोड़ा मेरे हिसाब से जैदा अच्छा लगेगा और स्टीट गॉवर्मेंट का जौब भी पढ़िया लेकिन आप और आप सस्टेट में रहके अगर आप जौब कर करेंगे तो अच्छा रहेगा इसके लावा उसमें स्टेट गॉवर्मेंट की जॉब में थुरा बहुत है बेनिफिट जैदा होता है तो आसा करते इस वीडियो के माध्याम से सेंट्र गॉवर्मेंट जॉब और स्टेट गॉवर्मेंट जॉब में क्या अच्छाई और बुराई है इसके रिगार्डिंग डिटील आज के इस वीडियो में आपको समझ में आया होगा अगर आपको चैनल का चलता है जहूँ लाइक सब्सक्राइब सेयर करने वाद